नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Misha study corner में। आज मैं जो आपके सामने टॉपिक लेकर आई हूँ वो हमारा रहेगा हिमाचल में मछली पालन। तो देखिए, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये भी आपके पास टॉपिक जो है बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाता है नस्लों से कि बताइए ये गाय की नस्ल है या बकरी की है या मछली की है, ठीक है। तो किसी की भी नस्ल यहाँ पर पूछी जा सकती है। तो आपको सबसे पहले यहाँ ध्यान में रखनी है मछलियों की नस्लें कौन कौन सी होती है। तो देखिए, मछलियों की नस्लें हैं एग्जॉटिक ट्राउट, ठीक है, mahseer, snow trout, loaches, indigenous lesser barrela और मिरर कार्पस। तो ये आपके पास यहाँ पर क्या है, मछलियों की नस्लें, ठीक है। एक बार फिर से देखिए, exotic trout, mahseer, snow trout, loaches, indigenous lesser barrela और मिरर कार्पस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास यहाँ बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट जो आपका यहाँ रहता है, हिमाचल में ट्राउट मछली पालन जो है किसने शुरू किया था? तो देखिए, हिमाचल में ट्राउट मछली फार्म पालन जो है शुरू किया था श्री एम एल हुगल ने। कब शुरू किया था? ये शुरू किया था इन्होंने 1909 में, ठीक है। हिमाचल में ट्राउट मछली पालन किसने शुरू किया था? एम एल हुगल ने। देखिए, आपसे जो है एग्जाम में पूछ लिया जाता है ट्राउट मछली फार्म जो है कहाँ पर स्थित है, ठीक है, कौन से ज़िले में स्थित है, वो भी हम इस वीडियो में करने वाले हैं। और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर रहता है कि ये पालन जो है किसने शुरू किया था, ट्राउट मछली पालन किसने शुरू किया था? श्री एम एल हुगल ने 1909 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पर है, 1912 में ब्यास के तट पर माहिली मछली पालन फार्म है, ठीक है, मतलब कि 1912 में स्थापित किया गया था। कहाँ पर? ब्यास नदी के तट पर। कहाँ पर? माहिली मछली पालन फार्म, ठीक है। फिर देखिए, माहिली मछली पालन फार्म जो है कहाँ पर मैंने कहा ये ब्यास के तट पर 1912 में, और उन्नीस सौ सैंतालीस में है सुजनबाल के तट पर पतली कुहल फार्म में स्थापित किए गए। आपको यहाँ ध्यान रखना है कि 1912 में ब्यास के तट पर माहिली मछली पालन फार्म और उन्नीस सौ सैंतालीस में सुजनबाल के तट पर पतली कुहल फार्म जो है स्थापित किए गए थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास यहाँ रहता है मछली पालक विकास संस्थान। तो देखिए, मछली पालक विकास संस्थान कहाँ पर है? तो मछलियों को जहाँ पर इनका पालन किया जाता है वो स्थित है आपका ऊना डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। मछली पालक विकास संस्थान है ऊना में। नेक्स्ट हमारे पास है हिमाचल प्रदेश में ट्राउट मछली फार्म कहाँ कहाँ पर और कौन से ज़िले में स्थित है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये रहता है, ध्यान से देखिएगा। तो देखिए, पतली कुहल जो कि आपका कुल्लू में है, ये ब्यास नदी पर है और इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ नौ, ठीक है। मैंने कहा हिमाचल प्रदेश में ट्राउट मछली फार्म, सबसे पहले हमने पढ़ा पतली कुहल जिसकी स्थापना 1909 में की गई थी, यह कुल्लू में है और ब्यास नदी पर है, ठीक है। दूसरा हमारे पास यहाँ पर आता है बाथर हैचरी, ठीक है। कुछ नाम आपने पहले सुने होंगे और कुछ नहीं सुने होंगे, आपको ये ध्यान में रखने हैं। अपनी नोट बुक या आपकी जो भी कॉपी जो आपने बनाई है एच पी जी के की, वहाँ पर ये नोट ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आने वाले एग्ज़ाम में ये आपके पास आ सकते हैं।
दूसरा है बाथर हैचरी, इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में हुई है और ये भी कहाँ पर है? कुल्लू में। तो हमने कुल्लू में दो मछली फार्म पर है जो कि ट्राउट मछली फार्म की एग्जांपल मैं यहाँ पर आपको बता रही हूँ। एक है पतली कुहल कुल्लू में ब्यास नदी पर और दूसरा है बाथर हैचरी जिसकी स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में की गई है और यह भी कहाँ पर है? कुल्लू में। नेक्स्ट हमारे पास रहेगा ब्रोड ट्राउट फार्म, इसकी स्थापना 1959 में की गई है और यह मंडी में है, ठीक है। और ब्रैकेट में यहाँ लिखा गया है उहल तथा लंबादुंग नदियों के बाएँ तट पर है। पूछा जाता है कई बार कि बताइए कौन सी नदी के किस तट पर है, दायां या बायां, तो यह उहल तथा लंबादुंग नदियों के बाएँ तट पर है। अब देखिए यहाँ मंडी की बात हो रही है और उहल उहल जो सहायक है आपकी वो ब्यास नदी की सहायक है, ठीक है। तो उहल तथा लंबादुंग नदियों के बाएँ तट पर आपके पास ब्रोड ट्राउट फार्म स्थित है। नेक्स्ट हमारे पास है यहाँ पर होली ट्राउट फार्म। तो देखिए होली ट्राउट फार्म की स्थापना जो है 2000 ईस्वी में की गई है और यहाँ आपका है चंबा डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। होली ट्राउट फार्म कहाँ पर है? चंबा में। नेक्स्ट हमारे पास है ट्राउट फार्म धमवाड़ी चिड़गांव। आपको सिर्फ यहाँ पर चिड़गांव याद रखना है। इसकी स्थापना कब की गई है? 2005 में की गई है। नेक्स्ट है ट्राउट फार्म संगला। तो संगला जो है इसकी स्थापना 1965 1965 में की गई है। जैसे कि आपको पता ही है सांगला जो है आपका किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है और सांगला घाटी या बसपा घाटी जो है हिमाचल प्रदेश की सबसे सुंदर घाटी भी रहती है, जो कि हमने हिमाचल प्रदेश की घाटियों की वीडियो में करा है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी होगी तो उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में आपको सारी की सारी वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। तो ये भी कहाँ है? बसपा नदी हुबरा खड्ड पर, ठीक है। तो यहाँ पर हमने हिमाचल प्रदेश में ट्राउट मछली फार्म जहाँ जहाँ स्थापित हो पड़े, फिर से देख लीजिएगा। पतली कुहल और बाथर हैचरी है आपका कुल्लू में, ब्रोड ट्राउट फार्म है आपका मंडी में, होली ट्राउट फार्म है चंबा में और चिड़गांव धमवाड़ी और इसके स्थापना 2005, ट्राउट फार्म सांगला उन्नीस सौ पैंसठ और यह है किन्नौर में बसपा नदी हुबरा खड्ड पर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कॉर्पस मछली फार्म। अब देखिए कॉर्पस मछली फार्म जो है कहाँ कहाँ पर इसके केंद्र स्थापित है। तो देखिए ट्राउट मछली फार्म के थे जो हमने कर लिए। अब मैं बात कर रही हूँ कॉर्पस मछली फार्म। कॉर्पस मछली फार्म आपका देवली में है, 1960 में इसकी स्थापना की गई और यह है बिलासपुर में, ठीक है। दूसरा है अलसू फार्म। अलसू फार्म आपका मंडी में है, 1960 में इसकी स्थापना की गई है, तो आपको यहाँ ध्यान रहने वाला है 1960 में दोनों की स्थापना की गई है। अलसू है आपका मंडी में और देवली है आपका बिलासपुर में। नेक्स्ट हमारे पास है कांगड़ा फार्म। कांगड़ा फार्म की स्थापना जो है उन्नीस सौ पैंसठ में की गई है। नेक्स्ट है सुल्तानपुर फार्म। सुल्तान फार्म की स्थापना दो दो हज़ार में की गई है और यह पड़ता है आपका चंबा डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको क्वेश्चन जो यहाँ पर ध्यान रखना ही रखना है, एक तो ये देखिएगा कि हिमाचल में ट्राउट मछली पालन जो है किसने शुरू किया था, तो एम एल होगल ने किया था 1909 में। और ट्राउट मछली फार्म आपके कहाँ कहाँ स्थापित है, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो शेयर, लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।